हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ये केबल का पैटर्न लेके आई हूँ। ये आप gents sweater में, लेडीज़ cardigan में, किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई करोगे सुंदर लगेगा। ये डब्बा डब्बा सा कुछ पैटर्न आता है इस तरीके से, देखिए डब्बे डब्बे से बन रहे हैं ये। और इसका फ्रंट लुक ये है, बैक से ये इस तरीके से आता है। इस पैटर्न में आपकी केवल राइट साइड से ही बिनाई पड़ेगी, सीधी तरफ से ही बिनाई पड़ेगी, उल्टे साइड से हमें कोई बिनाई नहीं डालनी है। थोड़ा सा लंबा पैटर्न है, 16 रोज़ का ये पैटर्न है, तो ध्यान से देखिएगा इसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें 6 के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस 2 फंदे हमें अपनी एज के लिए एक्स्ट्रा डालने हैं। तो 6 फंदों की ये बिनाई है, तो 6 6 के जोड़ में आप इसमें फंदे डाल के लास्ट में 2 फंदे अपने दोनों किनारों के लिए डाल लीजिएगा, तो ये बिनाई आपकी एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ पर बिनाई मैं आपको 20 फंदों में डाल के दिखा रही हूँ, 20 स्टिचेस है मेरे पास। फर्स्ट रो है पहली सिलाई सीधी तरफ से, तो ये एक एज स्टिच है, इसको सीधा बिन लिया। इसके बाद जो पैटर्न स्टार्ट करना है हमें वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जो कि हमारा रिपीट होगा। तो एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4, फिर एक फंदा सीधा। ये 6 फंदे हो गए हैं पैटर्न के, एक फंदा सीधा, 4 फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा। फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो एक आगे का फंदा सीधा, 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4, फिर एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे, तो एक फंदा सीधा, 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4 और एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। ये एज स्टिच है तो इसको हम सीधा ही बिन लेंगे। अब आ जाइए सेकंड रो में, दूसरी सिलाई हमारे पैटर्न की उल्टे साइड से। इसमें उल्टे साइड में कोई भी बिनाई नहीं है, तो हमेशा उल्टा साइड हमारा पूरा उल्टा उल्टा बिनते हुए ही कंप्लीट होगा। तो इसमें सारे फंदों को हम इसी तरीके से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। अब आ जाइए थर्ड रो पे, तीसरी सिलाई है हमारे पैटर्न की। देखिए एक फंदा हमने स्लिप करना है। अब इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। तो हम पहले पीछे से, पहले पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से ऐसे करके सीधा बिन लेंगे ऐसे, और फिर आगे वाले फंदे को सीधा बिन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर से इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। अब की बार हमें पीछे वाले फंदे को आगे से आगे लाना है, तो आगे की तरफ से इसको ऐसे सीधा बिन लेंगे, आगे को पीछे कर लेंगे पहले, और फिर ये पीछे वाले फंदे को पहले आगे की तरफ से सीधा बिना और फिर इसके आगे वाले फंदे को सीधा बिन दिया। ये छह फंदे कंप्लीट हो गए हैं हमारे पैटर्न के। फिर से आगे दोहराएंगे इस, इसी को। तो इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है, एक सीधा फंदा है, एक उल्टा फंदा है। तो ये पीछे वाला फंदा हमें पीछे की तरफ से, आप ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से हम आगे ले आए, ऐसे इस तरीके से आगे लाए, ऐसे चढ़ाया इसको और फिर इन दोनों को सीधा बिन दिया। फिर आगे के दो फंदे उल्टे, फिर इन दो फंदों को आगे से ट्विस्ट करना है। तो पीछे वाले फंदे को ऐसे आगे की तरफ से उठाया, ऐसे करके, और ऐसे आगे लिए, और फिर इन दोनों फंदों को सीधा बिन लेंगे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। आपको दोनों मेथड्स में से जो भी इजी लगे आप अप्लाई कर लीजिएगा। तो फिर देखिए फिर से दोहराएंगे। तो इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करना है, पहले बैक से ट्विस्ट करेंगे इस तरीके से, फिर दो फंदे उल्टे बिनेंगे, धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को आगे से ट्विस्ट कर देंगे। ये पीछे वाले फंदे को पहले बिना, फिर आगे वाले फंदे को बिना। लास्ट की एज स्टिच है, इसे सीधा बिन लेंगे। अब फोर्थ रो है, चौथी सिलाई है पैटर्न की, इसे पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब आ जाइए फिर से राइट साइड में अपनी फिफ्थ रो है हमारी, पांचवी सिलाई है पैटर्न की। देखिए एक फंदा हमने स्लिप करा, धागा अपनी तरफ करेंगे। पैटर्न जो रिपीट करना है वो यहाँ से स्टार्ट होगा। तो एक फंदा उल्टा, अब इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। तो पीछे से पहले हम ट्विस्ट करेंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे। अब पीछे वाले फंदे को पीछे से इस तरीके से सीधा बिना, फिर इस आगे वाले फंदे को सीधा बिन देंगे। अब इन दो फंदों को आगे से ट्विस्ट करेंगे। तो आगे वा-, पीछे वाले फंदे को पहले ऐसे आगे से सीधा बिन लेंगे और फिर आगे वाले फंदे को सीधा बिन लेंगे। इसके बाद धागा आगे, एक फंदा उल्टा। ये देखिए ये कंप्लीट हो गया है हमारा पैटर्न, छह फंदे कंप्लीट हो गए हैं पैटर्न के। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो एक फंदा उल्टा, अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है पीछे से, पहले पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से ऐसे बिना और फिर आगे वाले फंदे को बिन देंगे।
फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पहले पीछे वाले फंदे को आगे की तरफ से ट्विस्ट करेंगे, ये आगे से बिना, और फिर आगे वाले फंदे को बिन लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे अपने पैटर्न को। तो एक फंदा उल्टा, इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है पीछे से, पहले पीछे से एक फंदा बिना, फिर आगे वाले फंदे को बिन लिया, फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है आगे की तरफ से, तो आगे से एक फंदा सीधा बिना, पीछे वाले फंदे को पहले बिन लेंगे, फिर आगे वाले फंदे को बिनेंगे, फिर एक फंदा उल्टा। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। लास्ट की आपकी एज स्टिच है तो इसे हम सीधा बिन लेंगे। सिक्स्थ रो है, छठी सिलाई है पैटर्न की, ये पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब सेवेंथ रो है हमारी सीधी तरफ से सातवीं सिलाई, एक फंदा स्लिप करा, पैटर्न स्टार्ट यहाँ से होगा, तो दो फंदे उल्टे बिनने हैं, फिर दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे अपने पैटर्न को, तो दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे, तो दो फंदे सीधे, सॉरी ये दो फंदे उल्टे हैं, फिर से दोहराएंगे तो फिर आगे के दो फंदे उल्टे होंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। एज स्टिच है, इसको हम सीधा बिन लेंगे। एट्थ रो उल्टे साइड से पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा स्लिप करा, फिर दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। एज स्टिच है तो इसे सीधा बिनेंगे। आ जाइए अपनी टेंथ रो पे, दसवीं सिलाई है पैटर्न की, इसको पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे।
अब इलेवेंथ रो है, ग्यारहवीं सिलाई है पैटर्न की, कि एक फंदा हमने स्लिप करना है। पैटर्न स्टार्ट यहाँ से करेंगे तो एक फंदा उल्टा। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है। तो पहले अब हम आगे की तरफ से ट्विस्ट करेंगे तो पीछे वाले फंदे को ऐसे आगे से सीधा बिन लेंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे पहले और फिर इसको ऐसे सीधा बिन लिया और फिर आगे वाले फंदे को सीधा बिन लेंगे। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे पीछे से, तो पीछे वाले फंदे को पहले बिनेंगे और फिर आगे वाले फंदे को बिन दिया, फिर एक फंदा उल्टा। ये कंप्लीट हो गए हैं छह फंदे पैटर्न के। फिर से इसी फंदों को दोहराएंगे तो एक फंदा उल्टा। अब इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करना है, पहले आगे की तरफ से इसको ट्विस्ट करेंगे, पीछे वाले फंदे को पहले बिना, फिर आगे वाले फंदे को बिन दिया। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है पीछे से, तो पहले पीछे की तरफ से फंदे को सीधा बिना, फिर आगे वाले फंदे को बिन दिया, फिर एक फंदा उल्टा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे तो इन बारहवीं सिलाई है पैटर्न की, इसे पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर ली हमने। अब थर्टीन रो है, तेरहवीं सिलाई है पैटर्न की, कि एक फंदा हमने स्लिप करा, यहाँ से हमें पैटर्न को रिपीट करना है तो इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे। तो पहले पीछे वाले फंदे को फ्रंट की तरफ से ऐसे सीधा बिनेंगे, फिर आगे वाले फंदे को सीधा बिन लेंगे। इसके बाद इन दो फंदों को हमें उल्टा बिनना है, तो धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है बैक साइड से, तो पीछे से पहले पीछे वाले फंदे को सीधा बिन लेंगे और फिर आगे वाले फंदे को। ये कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे तो इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है, पहले आगे की तरफ से ट्विस्ट कर लेंगे इसे, ये देखिए आगे से पीछे वाले फंदे को सीधा बिना और फिर आगे वाले फंदे को बिन दिया। अब दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है बैक साइड से, तो पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से ऐसे लेंगे और सीधा बिनेंगे और फिर आगे वाले फंदे को बिन दिया। ये कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएंगे। अब फोर्टीन रो है, चौदहवीं सिलाई है पैटर्न की, इसे पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे।
अब फिफ्टीन रो है, पंद्रहवीं सिलाई है पैटर्न की। ये सेम हमारी फ़र्स्ट रो की तरह बनेगी जैसे कि हमने पहली सिलाई बनाई थी अपनी। एक फंदा स्लिप करेंगे, यहाँ से पैटर्न स्टार्ट करना है तो एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएँगे, एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। फिर से दोहराएँगे, एक फंदा सीधा। सिक्सटीन रो है, सोलहवीं सिलाई पैटर्न की, इसको पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये एक बार हमारा पैटर्न बन गया है। ये देखिए, एक डब्बा हमारा ऐसे करके बन गया है, डायमंड की शेप में बनते हैं डब्बे। तो ये एक डब्बा बन गया है। भी सोलह रो को आपको दोहराते जाना है। तो अब फिर से आप फर्स्ट रो से आप कंटिन्यू करेंगे इसे। तो जब आप इसे बड़ा बनाएँगे तो ये कुछ इस तरीके से आएगा। Thank you.